Hello friends, welcome to our channel Current Affair Updated. This is Dewashish Awasthi और आज मैं आपके सामने डेली एमसीक्यू सीरीज लेके आ गया हूं, जिसमें आपको पता होगा जहां पर हम daily current affair डिस्कस करते हैं। तो आज हमारा डे है that is fourteenth May 2024 और आज हम जितनी भी Current Affairs हैं वो एग्जाम पर्सपेक्टिव से वो सारी डिस्कस करने वाले हैं। ओके, तो लेक्चर को स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा वीडियो को लाइक कर दिएगा, क्योंकि बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में आ सकते हैं। ओके, लेक्चर स्टार्ट करने से पहले याद रखिएगा, आप लोग की बहुत डिमांड थी कि सर क्या आपकी कोई Current Affairs की बुकलेट है क्या जिसको हम बाय कर सकते हैं और जिससे ईजिली हम एग्जाम को क्वालिफाई कर सकते हैं। तो बिल्कुल हमारी देख सकते हैं आप पर एक बुकलेट आ गई है, 12 मंथ्स Current Affair june 2023 से लेकर आप देख सकते हैं मई 2024 तक की सारी Current Affair जो है वो एक जगह पर मेंशन है। ओके, तो याद रखिएगा सारी पॉइंट फ्रेम में सारी चीज़ें दी गई हैं। तो आप अगर एग्जाम देने वाले अगले 2 से 3 महीने में तो ये एक साल की Current Affairs आपको एक जगह मिल जाएगी। इसके साथ साथ आपको अदर बेनिफिट्स भी मिलेंगे इस बुकलेट के साथ। याद रखिए हम आपको सॉफ्ट कॉपी के फॉर्म में प्रोवाइड करेंगे, आप इजीली शॉप से आके इसको प्रिंट आउट करा सकते हैं। इसके साथ साथ हमारी जो आपको देखते हैं हम डेली लेक्चर्स बनाते हैं, स्टैटिक जीके पे हो, daily current affairs हो, वीकली Current Affairs हो, monthly Current Affairs हो, वो सब भी आपको प्रोवाइड किया जाएगा। तो इस बुकलेट के साथ अदर बेनिफिट्स भी मिलेंगे, प्लस आपको आने वाले लेक्चर्स की भी Pdf आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगी। तो वन टाइम पेमेंट है, याद रखिएगा। आप व्हाट्सएप करिए, नीचे मेरा नंबर दिया हुआ है, उसके बाद आपको ईजिली सारी चीज़ें एक जगह मिल जाएंगी। उसके बाद आपको Current Affairs कहीं और से प्रिपेयर करने की ज़रूरत नहीं होगी। तो इतना अच्छा मौका याद रखिए, गंवाइए मत। अभी आपको ऑफर भी मिल रहा है इस पर, तो तुरंत मुझे व्हाट्सएप करिए, नीचे नंबर जो दिया गया है। इस बुकलेट के साथ जो अदर बेनिफिट्स हैं उनको भी आपको, वो ऑफर्स भी आपको मिल सकते हैं। ओके, तो I hope आप लोग अगर सीरियस होंगे तो ज़रूर मुझे नीचे दिए गए नंबर पर ज़रूर व्हाट्सएप करेंगे। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं आज क्या-क्या चीज़ें एग्जाम पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है। ओके, सबसे पहला क्वेश्चन देखिए, which country won the thirtieth Sultan Azlan Shah trophy 2024। ये एक हॉकी का टूर्नामेंट है और किसने इस टूर्नामेंट को जीता है? थर्टीएथ एडिशन इसका हो रहा था, किसने जीता है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। होस्ट नेशन भी कौन था वो भी मैं आपको बताऊंगा। फाइनल जो हो रहा था उसे पाकिस्तान थी। ओके, तो आप सोचोगे सर क्या इंडिया ने जीता है? नहीं, इंडिया ने नहीं जीता। एक्चुअली इंडिया ने पार्टिसिपेट ही नहीं किया इस टूर्नामेंट में। ओके, इसको जीता है जापान ने। याद रखिए करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर ए है, जापान ने। फाइनल हो रहा था पाकिस्तान के साथ और इसको जापान ने इस टूर्नामेंट को जीत लिया 4-1 से उन्होंने इस टूर्नामेंट को जीता। यार ये पेनल्टी शूट आउट में फाइनली, फाइनली किसने जीता इसको? That is Japan ने। ओके, अब आप सोचेंगे सर इसमें क्या इंडिया नहीं थी? बिल्कुल, इसमें इस टूर्नामेंट में इंडिया ने पार्टिसिपेट ही नहीं किया था। Japan, Pakistan, Canada, South Korea, New Zealand और जो होस्ट टीम है जहां पर मैचेस हो रहे थे मलेशिया, उन्होंने पार्टिसिपेट किया था। इंडिया इससे पार्टिसिपेट नहीं किया। अब आप लोग सोच रहे होंगे सर इंडिया ने क्यों नहीं पार्टिसिपेट किया, क्या इंडिया ये टूर्नामेंट नहीं खेलती है? बिल्कुल खेलती है। आप देख सकते हैं इंडिया ने पिछली बार देखा 5 बार इस टूर्नामेंट को जीत भी चुकी है। बट एक्चुअली आप इसमें जो टीम्स देखिए, जो टीम्स पार्टिसिपेट कर रही थी वो इंडिया से रैंकिंग के बिलो टीम्स हैं। ओके, और इंडिया अगर पार्टिसिपेट करती तो इंडिया टॉप टीम होती है और इंडिया जीत भी जाती इस टूर्नामेंट को।
बट एक्चुअली होता क्या है, इससे इंडिया की जो पेरिस में ओलंपिक्स होने वाले उसकी प्रिपरेशन अच्छी नहीं होती, ठीक है। इंस्टेड इंडिया के भी आपको पता है एक प्रो लीग हो रही है जो कि ब्रिटेन में हो रही है, वहाँ बड़ी बड़ी टॉप कंट्रीज जो है वो पार्टिसिपेट कर रही हैं, वहाँ पर इंडिया को ज़्यादा बेटर सीखने को मिलेगा। सो इंडिया ने इसको ऑप्ट आउट किया और इंडिया ने वहाँ पार्टिसिपेट किया हुआ है। ओके, तो याद रखिएगा इसलिए इंडिया ने पार्टिसिपेट नहीं किया था। बट स्टिल थर्टी एडिशन था, किसने जीता है तो लोग इंडिया मार्क कर देंगे, बट इंडिया ने नहीं जीता है, जापान ने जीता और पाकिस्तान को हराया, मतलब पाकिस्तान ने फाइनल फिर हार गई। ओके, और जापान की बात करें, सबको पता है जापान की कैपिटल क्या है, दैट इज टोक्यो। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, Who became the first person to climb Mount Everest for twenty ninth time? उन ट्वेंटी नाइन्थ टाइम ये माउंट एवरेस्ट जा चुके हैं, ठीक है। तो इनका नाम क्या है, क्वेश्चन मैंने ये पूछा है। ऑप्शंस आपके सामने मैं आपको बता देता हूँ, हिंट देता हूँ। नेपाल से बिलोंग करते हैं और एक तरीके से पिछले तीस सालों में उनतीस बार जा चुके हैं, मतलब एक तरीके से हर साल ये एक बार माउंट एवरेस्ट को चढ़ जाते हैं। सोचिए अब कौन सी पर्सनैलिटी है, ऑप्शंस दिए गए, नेपाल से हैं, याद रखिए नाम है कामी रीता शेरपा, याद रखिए। तो करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर ए है, ठीक है। आप यहाँ पर देख सकते हैं इन्होंने अपना ही रिकॉर्ड ही ब्रोक करते रहते हैं। वैसे तो अभी 29 टाइम से चढ़ चुके हैं माउंट एवरेस्ट को, ठीक है, इन लास्ट थर्टी ईयर्स, मतलब मैंने बताया ना एक तरीके से हर साल आप कह सकते हैं एक बार ही माउंट एवरेस्ट चढ़ते हैं। ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री में तो दो बार माउंट एवरेस्ट चढ़ गए थे एक साल में, ओके। तो मतलब एक एवरेज में बता रहा हूँ हर साल चढ़ते हैं, ठीक है, बट 29 टाइम्स माउंटेन को चढ़ चुके हैं, याद रखिएगा नेपाल से पर्सनैलिटी बिलोंग करते हैं। तो क्वेश्चन आ सकता है आपसे कि अभी सबसे ज़्यादा बार माउंट एवरेस्ट में यही चढ़ चुके हैं ट्वेंटी नाइन टाइम्स, ओके। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, हु हैज बीन अपॉइंटेड, ये अपॉइंटमेंट पे क्वेश्चन होगा, as a executive director at RBI, Reserve Bank of India के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर की अपॉइंटमेंट हुई है। कौन अपॉइंट हुआ, अभी टेंथ मई को अपॉइंटमेंट हुई है, उनका नाम क्या है? तो देखिए ये क्वेश्चन डायरेक्टली आपके एग्जाम पर्सपेक्टिव से अपॉइंटमेंट में आता है। ये आपको यहाँ पे ट्रिक वगैरह कुछ नहीं याद करनी, यहाँ पे डायरेक्टली आपको नाम याद रखना है। उनका नाम है आर लक्ष्मीकांत राव, याद रखिए आर लक्ष्मीकांत राव जो है वो अपॉइंट हुए हैं as a what, that is executive director at RBI, that is Reserve Bank of India. Okay, चलिए आगे बढ़ते हैं, बट आपको मुझे बताना है अभी at present who is RBI governor, RBI के गवर्नर अभी एट प्रेजेंट कौन है, ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में मेंशन करिए। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, question number fourth, India participated in the nineteenth session of United Nation Forum on Forest, ठीक है, फॉरेस्ट के फोरम में इंडिया ने भी पार्टिसिपेट किया। तो मैंने पूछा है ये फोरम जो पार्टिसिपेशन हुआ है ये कहाँ हुआ है, मतलब ये फोरम की जो मीटिंग हुई है that is nineteen session of United Nation Forum on Forest, ये कहाँ हुई है? ऑप्शन है Paris, New York, California, London. आप देख रहे हैं सारी कंट्रीज, सारी जो ऑप्शंस दिए गए हैं इंडिया से बाहर हैं, बिल्कुल इंडिया से बाहर हैं। और इसका करेक्ट आंसर आपको याद रखना है, ये देख सकते हैं ये 19 सेशन 6 मई से लेकर टेंथ मई तक सेशन न्यूयॉर्क में हुआ है। कहाँ हुआ है? न्यूयॉर्क में। तो करेक्ट आंसर ऑप्शन में बी है, that is USA, New York में सेशन हुआ है। You just have to remember ये कहाँ सेशन हो रहा था, न्यूयॉर्क में। ये भी पूछ सकते हैं सेशन कहाँ हुआ, तो you have to mark the answer New York USA. और मैंने यहाँ पे पूछा इंडिया ने पार्टिसिपेट किया क्योंकि इंपॉर्टेंस है, इंडिया पार्टिसिपेट कर रही है तभी चांसेस ज़्यादा एग्जाम में पूछे जाने के। ओके, Next question, what is Kawasaki disease? अभी रिसेंटली न्यूज में है कावासाकी डिसीज। ओके, अब मैंने पूछा ये डिसीज है क्या, पहले तो ये पूछ लूँ। ऑप्शंस आपके सामने हैं, आई का डिसऑर्डर है, फंगल डिसीज है, बैक्टीरियल डिसीज है या रेयर हार्ट डिसीज है, ठीक है। These are the four options. Okay, ये बीमारी के बारे में आपको बताऊं तो आप यहाँ ऑप्शन देख सकते हैं। वैसे इसका करेक्ट आंसर जो है it's a rare heart disease. Okay, correct answer option A है। न्यूज़ में क्यों है? क्योंकि टू बेबी गर्ल्स डायगोनाइज्ड यानी कि डायगोनाइज्ड हुई हैं कावासाकी डिसीज से, वह सक्सेसफुली ट्रीटेड हुई हैं, सक्सेसफुली उनका ट्रीटमेंट हुआ है Coimbatore medical college and hospital में, जिसकी वजह से चीज़ न्यूज़ में आ गई, ठीक है। तो कावासाकी डिसीज आपसे पूछ सकते हैं क्योंकि यहाँ पर अभी इनका ट्रीटमेंट हुआ है और सक्सेसफुल भी हुआ है, तो पूछ सकते हैं डिसीज जो है वो किससे रिलेटेड है, ठीक है। ये डिसीज जो है it's a heart condition, rare heart condition, जहाँ प्राइमरली इफेक्ट करते हैं चिल्ड्रन अंडर एज फाइव, जिनकी एज पाँच साल से कम होती है, उन पर ज़्यादा इफेक्ट करता है, leading to high fever and inflamed blood vessels, जिसके कुछ सिम्टम्स आप कह सकते हैं जो कावासाकी डिसीज है उसके कुछ सिम्टम्स है। बट अभी न्यूज़ में तो सीधा पूछा जाएगा ये डिसीज जो है वो किससे रिलेटेड है, तो आपको करेक्ट आंसर बताना पड़ेगा। बाकी डिटेल्स आप पढ़ सकते हो, बट बेसिक क्वेश्चन यही आएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? रिसेंटली इंडिया ने साइन किया है visa waiver agreement for diplomatic passport with which country. Okay, diplomatic passport मतलब कहने मतलब वीजा वेवियर मतलब बिना वीजा के आप उस कंट्री पे जा सकते हो, ठीक है, और इंडियंस नहीं जा सकते, मतलब इंडियन ऐसा नहीं आप जा सकते हो, ठीक है, जिनके पास डिप्लोमेटिक पासपोर्ट्स हैं, ठीक है, वो जा सकते हैं, ठीक है, उस कंट्री पे, जिनके पास ऑफिशियल पासपोर्ट है या डिप्लोमेटिक पासपोर्ट है वो जा सकते हैं उस पर्टिकुलर कंट्री से, क्योंकि वीज़ा वेवियर एग्रीमेंट साइन कर लिया गया है। बिना वीज़ा के वो कंट्री के लोग भी इंडिया आ सकते हो, इंडिया के लोग भी उस कंट्री पे जा सकते हैं। तो किस कंट्री के साथ इंडिया ने एग्रीमेंट साइन किया है? In Italy, Poland, Greece, Moldova options दिए गए हैं। इसका करेक्ट आंसर बता दूं, यूरोप की ही कंट्री है, आंसर है मोल्डोवो। ओके, तो मोल्डोवो कंट्री है जिसके साथ ये एग्रीमेंट साइन किया गया है। तो यानी कि ऑफिशियल पासपोर्ट या डिप्लोमेटिक पासपोर्ट होल्डर हैं तो आपको वीज़ा की परमिशन की जरूरत नहीं होगी, वीज़ा फ्री हो गया एक तरीके से, बिना वीज़ा के आप उस कंट्री पे जा सकते हैं। ऑफकोर्स इससे बायलैटरल रिलेशंस और बेटर होंगे। यूरोप की कंट्री आप देख सकते हैं, मैंने मैप बना रखा है, ठीक है, सर्बिया, बुल्गेरिया आपको दिख रही होंगी, यहीं आपको दिखेगा मोल्डोवो, जो कि इंपॉर्टेंट कंट्री है। ब्लैक सी के आप पास में देख सकते हैं, ब्लैक सी को टच तो नहीं कर रही है बट इंपॉर्टेंट कंट्री है, ठीक है। तो इंडिया ने इनके साथ ये अभी रिसेंटली एग्रीमेंट साइन किया है। ओके, नेक्स्ट है विच पोजीशन, ये this is very very important question, did Neeraj Chopra secured at the Doha Diamond League 2024? अभी दोहा डायमंड लीग 2024 हुई है, उसमें हमारे जो नीरज चोपड़ा जी हैं, ठीक है, उनकी कौन सी रैंक आई, क्वेश्चन ये पूछा है मैंने आपसे, ठीक है। आप सबको पता होगा जैवलिन थ्रो में इन्होंने हमको ओलंपिक्स में गोल्ड भी जितवा चुके हैं लास्ट टाइम, ओके, बट इस टाइम क्या होगा पेरिस में ओलंपिक्स में वो तो बाद में देखेंगे, पहले अभी इन्होंने जो डायमंड लीग हुई है दोहा डायमंड लीग, उसमें इनकी कौन सी रैंक रही है, फर्स्ट, सेकंड, थर्ड या फोर्थ। ये फर्स्ट आ सकती थी, बड़े क्लोज थे ये फर्स्ट रैंक से, बट इनकी रैंक आई है सेकंड, याद रखिएगा सेकंड रैंक आई है। आई होपफुली जो थोड़ा सा रह गई है ये फाइनल ओलंपिक्स में हमको गोल्ड जिता पाएँ, क्योंकि इन्हीं से ज़्यादा उम्मीद है गोल्ड मेडल की, क्योंकि लास्ट टाइम भी इन्होंने हमको गोल्ड दिलवाया है। तो ओके, तो करेक्ट आंसर है नीरज चोपड़ा। ओके, नेक्स्ट मतलब second rank. Okay, next question, who has been appointed as first women police DGP, director general of police appoint हुई है पहली बार कोई वुमेन किसी स्टेट की, किस स्टेट की? मेघालय की। उनका नाम क्या है? तो मेघालय की ये अपॉइंट हुई पहली बार कोई वुमेन डीजीपी बनी है, ये उनकी इमेज है, आप देख सकते हैं। ऑप्शंस आपके सामने रश्मि शुक्ला लिखा हुआ है, यही बताइए रश्मि शुक्ला भी किसी स्टेट की पहली वुमेन डीजीपी बनी है, वो स्टेट का नाम आप मुझे कमेंट बॉक्स में मेंशन करिए। देखते हैं कौन-कौन सही स्टेट का नाम बताता है। वैसे ये जो मेघालय का आंसर है वो करेक्ट आंसर ऑप्शन में ए है, याद रखिएगा। नॉन ग्रैंग जो है करेक्ट आंसर, पूरा नाम पढ़ सकते हैं, इदाशिशा नॉ, इदाशिशा नोंगरैंग, ठीक है। She has been appointed as DGP, first women DGP of Meghalaya. और रश्मि शुक्ला किस स्टेट की फर्स्ट डीजीपी बनी है, ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में मेंशन करेंगे। तो यहाँ पर correct answer option number A है। ओके, कमेंट बॉक्स में आप मेघालय के at present who is the governor of Meghalaya and who is the CM of Meghalaya, ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में मेंशन करके बताइए। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रिसेंटली टेंथ एंड ट्वेल्थ का एग्जाम का रिजल्ट आया, याद रखिएगा सी एस सी ई मतलब आई सी एस ई बोर्ड आपने सुना होगा, ठीक है। तो यही है C I S C E, full form मैं आपको बता देता हूँ इसका। इसका फुल फॉर्म है council for the Indian school certificate certificate examination. Okay, ये इसका फुल फॉर्म है। और ये एक्चुअली एग्जाम कराता है आईसीएसई के, आपने सुना होगा सीबीएसई बोर्ड, आईसीएसई बोर्ड ऐसा हम लोग कहते हैं। तो सी आईसीएसई के एग्जाम्स के रिजल्ट आए टेंथ और ट्वेल्थ के, ऐसे भी याद कर सकते हो आप, ठीक है। और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिया गया कि you can obtain your verified marksheet through DigiLocker platform. DigiLocker platform से अपनी मार्कशीट ले सकते हो। तो मैंने क्वेश्चन यहाँ पूछा है प्लेटफॉर्म जो है किस साल लॉन्च किया गया था, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है डिजी लॉकर प्लेटफॉर्म। यहाँ पर अपने डॉक्यूमेंट्स को आप सेव कर सकते हो, और अगर आपके पास फिजिकल डॉक्यूमेंट नहीं हो तो डिजी लॉकर में जो डॉक्यूमेंट होंगे वो वेरीफाइबल डॉक्यूमेंट होंगे, मतलब उनको एक्सेप्ट किया जाएगा। तो कितनी अच्छी बात है कि अगर आपके पास फिजिकल डॉक्यूमेंट को खो जाते हैं हमारे, तो आप डिजी लॉकर में अपने डॉक्यूमेंट को सेव करके रख सकते हो, ठीक है। तो ये डिजी लॉकर का प्लेटफॉर्म का जो सिस्टम है इसको किस ईयर में लॉन्च किया गया था, ऑप्शंस आपके सामने हैं, बता दो इसको लॉन्च किया गया था ऑप्शन नंबर डी 2015 में, ठीक है। किस मिनिस्ट्री के अंदर, that is information ministry of electronics information technology के अंदर, यानी कि डिजिटल इंडिया प्रोग्राम के अंदर इस फ्लैगशिप प्रोग्राम को लॉन्च किया गया था डिजी लॉकर प्लेटफॉर्म। और इस बार आप देख सकते हैं अब एग्जाम्स के रिजल्ट्स भी आपको मार्कशीट भी इसी लॉकर में मिल रही है, तो it's a great thing. Okay, इससे आप अपने डॉक्यूमेंट सर्टिफिकेट को डिजिटली रख सकते हैं, और याद रखिएगा लीगली वैलिड डॉक्यूमेंट्स होते हैं, आप इनको दिखा सकते हो। अगर आप, इसलिए कहता हूँ यहाँ पर सारे डॉक्यूमेंट्स आप रख सकते हो डिजी लॉकर में। ओके, तो अकॉर्डिंग टू आईटी रूल्स देखिए यहाँ पर यह भी बोला गया था बिल्कुल ओरिजिनल फिजिकल डॉक्यूमेंट की तरह इनको ट्रीट किया जाएगा। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं। Next question, recently who became the first Indian bowler to achieve 350 2020 wickets? तो 2020 टूर्नामेंट में 350 से ज़्यादा विकेट्स लेने वाला कौन सा प्लेयर बन गया, पहला इंडियन प्लेयर बना है जिसने विकेट्स हासिल किए इतने?
बुमराह है ऑप्शन में, कुछ लोग सोचेंगे बुमराह है, अरे बुमराह नहीं है आंसर। जडेजा है, अश्विन है, चहल है, कौन हो सकता है? ऑफकोर्स जो बहुत अच्छा खेल भी रहा है दैट इज चहल, याद रखिए। अभी ट्वेंटी ट्वेंटी वर्ल्ड कप पे इनका सिलेक्शन भी हुआ है, ठीक है। अभी राजस्थान रॉयल्स की टीम से खेलते हैं, ओके, पहले आरसीबी की टीम से भी थे ये, ओके, और इन्होंने three fif-, three fifty twenty twenty wickets ले चुके हैं, जो कि सबसे ज़्यादा किसी ने ट्वेंटी ट्वेंटी टूर्नामेंट्स में विकेट लिए हैं। तो correct answer option number C, leg spinner है ये, ओके। चलिए नेक्स्ट आते हैं, नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ में। Recently who is awarded at Sahitya Akademi fellowship award. This is important question, ये एग्जाम में आपके आ सकता है, ठीक है, कि अवार्ड किसको दिया गया है। ऑप्शंस आपके सामने यहाँ दिए गए हैं। I am directly going to the correct answer, जिसमें आपको याद हो सके। Correct answer Ruskin Bond, okay, ये इमेज है रस्किन बॉन्ड जी की, ओके। तो ये देखिए लिखा भी है, fellowship is the highest honour conferred by academy honour writer. तो हाईएस्ट अवार्ड भी है, ठीक है, किसी राइटर को मिलता है। तो ये अवार्ड जो है याद है कि इसको दिया गया है, रस्किन बॉन्ड जी को दिया गया है। आप मुझे रस्किन बॉन्ड की कोई एक नॉवल का नाम बताओ। अगर आप लोग नॉवल में इंटरेस्ट रखते हो तो इनकी कोई बुक या नॉवल रस्किन बॉन्ड की कमेंट बॉक्स में मेंशन करो, देखते हैं कौन-कौन मुझे बता सकता है। मैंने वैसे बुक्स ऑथर्स में डिस्कस की है इनकी, आप कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर मेंशन करिएगा, ओके। और साहित्य अकेडमी की बात करें तो 1954 में, अ, फॉर्मली इनॉग्रेट हुआ 1954 में, और मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर के अंदर आता है, याद रखिए ऑटोनॉमस बॉडी है बट मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर के अंदर आती है, ओके। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which country coast near Dar es Salaam hit by cyclone Hidaya. अभी साइक्लोन हिदाया जो है वो न्यूज़ में रही है, ओके, और इंडियन ओशन का ये साइक्लोन है, ये अभी किसी पर्टिकुलर कंट्री पे हिट भी किया, उस कंट्री का मैंने कोस्ट का नाम भी लिख रखा है। अब आपसे पूछा है, अगर आपको पता होगा उसकी ये, अ, करेक्ट आंसर दार ए, ए, दार, दार एस सलाम के बारे में अगर आपने सुना होगा तो शायद आप मार्क कर सकते हो करेक्ट आंसर क्या है, ठीक है। नहीं सुना है कोई बात नहीं, करेक्ट आंसर तंजानिया है, अफ्रीका की कंट्री है तंजानिया, आप देख सकते हैं ये लिखा हुआ है, अ, दर एस सलाम, ठीक है। यहाँ पर अभी रिसेंटली आपको देखा गया ये साइक्लोन से हिट हुआ, साइक्लोन हिदाया। कमेंट बॉक्स में आप मुझे तंजानिया की कैपिटल जो है, ऑफकोर्स, अ, जो तंजानिया है वो कोस्टल, अ, याद रखिएगा, अ, मतलब वाटर बॉडी को टच कर रही है, आपकी जो इंडियन ओशन उसको टच कर रही है। अब मुझे तंजानिया की कैपिटल क्या है ये मुझे कमेंट बॉक्स में मेंशन कर दीजिए, क्योंकि तंजानिया पे, अ, न्यूज़ भी बहुत चलती रहती है तंजानिया और इंडिया के रिलेशंस पे। आप मुझे तंजानिया कैपिटल बताइए, ओके। और ये पोर्ट देखिए मैंने नाम लिख के बोला है, साइक्लोन हिदाया ने हिट किया, तो करेक्ट आंसर तंजानिया है, that is option number D, okay. Next question में आते हैं, this is important question, who won the World Rapid and Blitz Pol-, uh, Poland Chess Tournament in May 2024? ये टूर्नामेंट किसने जीता है, है ना, और ये टूर्नामेंट, uh, किसने जीता है ये मैंने आपसे पूछा। ऑप्शंस आपके सामने, चेस का टूर्नामेंट है, ऑप्शन लिखे हुए हिंदी में, सॉरी इंडिया का आर प्रज्ञानंद लिखा हुआ है, बट वो उन्होंने नहीं जीता, उनकी तो फोर्थ रैंक लगी थी इस टूर्नामेंट में। इसको जीता है मैग्नस कार्लसन ने, याद रखिएगा।
मैग्नस कार्लसन जो है उन्होंने टूर्नामेंट जीता। देखिए उनके बारे में मैंने मेंशन भी कर रखा है। उन्होंने विक्ट्री जीती world rapid blitz Poland event जो हुआ है, defeating all nine other players in a row. याद रखिए जितने भी अदर प्लेयर्स हैं उनको इन्होंने हराया। इंडियंस के भी दो तीन लोगों ने पार्टिसिपेट किया था और सबसे ऊपर रैंक इंडिया में जो लगी है वो प्रज्ञानंद की लगी है, जिसकी फोर्थ रैंक है, ठीक है, और इसको जीत लिया। याद रखिए मैग्नस कार्लसन ने, विक्ट्री उनकी ये हो गई है। कमेंट बॉक्स में बताइए किस कंट्री के प्लेयर हैं, ऑप्शंस दे रहा हूं मैं, चलो रशिया, ठीक है, चाइना या नन ऑफ द अबव। ये तीन ऑप्शन दे रहा हूं मैं आपको, Russia, China none of the above. किस टीम, किस कंट्री के प्लेयर हैं, ठीक है, बहुत फेमस प्लेयर हैं ये चेस के और इन्होंने अभी टूर्नामेंट जीता है और न्यूज़ में भी चल रहे हैं। ओके, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। ओके, तो यहाँ पर हमारे जो इतने आज के क्वेश्चन थे, लास्ट वाला क्वेश्चन तो बहुत इंपॉर्टेंट था, वो मैंने यहाँ पर डिस्कस कर दिया है, ठीक है। और ये सारी Current Affairs आपको मेरे इस 12 मंथली Current Affairs में मिल जाएगी। अगर आप एग्जाम अभी देने वाले हो, सीरियस हो अपने एग्जाम्स को लेकर, ठीक है, एग्जाम को क्वालिफाई करना चाहते हो तो इस बुकलेट को जरूर ले लेना। इसके साथ आपको अदर बहुत सारे बेनिफिट्स मैं प्रोवाइड करूंगा, याद रखिएगा, वो आपको आगे की भी Current Affairs प्रोवाइड करता रहूँगा। तो ये सारी चीज़ें आपको मिलेंगी, याद रखिएगा, डेली, मंथली, वीकली, ईयरली सारी Current Affairs रहेंगी, topic wise, subject wise current affairs सब कुछ आपको प्रोवाइड करूंगा। ये कंपाइलेशंस भी प्रिंटेबल कंपाइलेशन से ये भी प्रोवाइड करूंगा। ये सॉफ्ट कॉपी का मैं एक्चुअली एक लिंक प्रोवाइड करता हूं जहां पर हर चीज़ें मेंशन रहती हैं। एक बात और मैं आपको बता दूं, याद रखिएगा, हमारे नए नोट्स लॉन्च हो गए हैं। अब आप कहेंगे सर ये कौन से नोट्स हैं, अब ये देखिए पहली बार, सॉरी बुकलेट गिर गई, ठीक है, पहली बार इस बुकलेट को मैं लॉन्च कर रहा हूं अभी आपके सामने देख सकते हैं, जैसे फॉर एग्जाम्पल फिजिकल ज्योग्राफी, ठीक है, ये हमारे नए नोट्स लॉन्च हो रहे हैं, आप देख सकते हैं प्रॉपर यहाँ पर मैपिंग डायग्राम्स बना के मैंने इस बुकलेट को लॉन्च कर रहा हूँ। ये नए नोट्स आपको बहुत जल्दी इसका वीडियो भी मैं आपको बना दूंगा, बट अभी मेरा मन कर रहा था आपको बताने का। जैसे फिजिकल ज्योग्राफी, वर्ल्ड ज्योग्राफी देख सकते हैं, सबकी अलग अलग बुकलेट्स जो हैं वो लॉन्च हो रही हैं और ये आपको जनरल स्टडी से बहुत हेल्प करने वाली हैं, ठीक है। आप यहाँ देख सकते हैं प्रॉपरली डायग्राम्स वगैरह के थ्रू प्रॉपर इसको नोट्स को मैंने बनाया हुआ है, ठीक है। आप यहाँ पर और भी आपको इकोनॉमिक्स का भी दिखा देता हूँ। तो ये सारे नए नोट्स जो हैं, ठीक है, ये लॉन्च कर रहा हूँ। इसकी वीडियो आपके सामने मैं बहुत जल्दी लाने वाला हूँ, जहाँ पर आपको सारी चीज़ें जो हैं याद रखिएगा वो प्रोवाइड हो जाएंगी। ऐसे अपडेटेड नोट्स हैं ये, है ना। ये बुकलेट्स अगर आपको लेनी है तो तुरंत मुझे व्हाट्सएप करिए, अभी प्री ऑर्डर्स में बुकिंग हो रही है तो तुरंत मुझे व्हाट्सएप करिए। इसकी सारी बुकलेट्स जो हैं वो एक साथ आने वाली Current Affairs के साथ देख रहे हैं, हर सब्जेक्ट की नई बुकलेट्स में लॉन्च कर रहा हूँ, ओके। तो तुरंत व्हाट्सएप करिए अगर आपको डिटेल्स चाहिए इस नोट्स के बारे में तो, ओके। लेक्चर पसंद आया वीडियो को लाइक जरूर करिए। अगर आपको कुछ कंट्रीब्यूट करना है तो ये हमारा क्यूआर कोड है, if you want to contribute. कुछ लोग पाँच रुपये, दस रुपये, पंद्रह रुपये कंट्रीब्यूट करते रहते हैं, थैंक यू एवरीवन। आप लोग थोड़ी बहुत भी कंट्रीब्यूशन आपका हमारा बहुत रोल प्ले करता है, जस्ट फॉर द मोटिवेशन। ये हमारा क्यूआर कोड है, फोन पे, पेटीएम, गूगल पे नंबर भी मेंशन है। बट नोट्स के बारे में डिटेल्स आप मेरे व्हाट्सएप करिए, आपको डिटेल्स मिल जाएंगी। बट ये जो नए नोट्स मैंने अभी आपको बताए हर सब्जेक्ट के जो मैं लॉन्च कर रहा हूँ, ठीक है, सारी booklet within three days launch होने वाली हैं। अभी प्री ऑर्डर चल रहे हैं, प्री ऑर्डर में आपको कुछ डिस्काउंट मिल जाएगा, तो प्री ऑर्डर में आप इस बुकलेट्स को बुक करवा सकते हैं, ठीक है। याद रखिएगा आप हमारे एप्लीकेशन से भी नोट्स को बाय कर सकते हैं, ठीक है। एप्लीकेशन में आप जाइए, डाउनलोड करिए, वहाँ पर भी आपको हमारे सारे कोर्सेज अवेलेबल हो जाएंगे। एप्लीकेशन नाम है Dewashish क्लासेस। वहाँ पर आपको याद रखिए इन सारी बुकलेट्स के आपको अगर क्लासेस भी चाहिए तो इन्हीं की क्लासेस जो हैं वो एप्लीकेशन में अवेलेबल हैं, तो इनका एक्सप्लेनेशन भी मिलेगा आपको। याद रखिए ये अपडेटेड नोट्स, इनका नाम मैंने रखा है, आप देख सकते हैं इनका नाम रखा है सब्जेक्ट के साथ, फॉर एग्जाम्पल अपडेटेड नोट्स, मतलब इंडियन इकोनॉमी अपडेटेड नोट्स। तो ये बुकलेट्स अगर आपको मिल गई ना यार तो मज़ा आ जाएगा, हर चीज़ मेंशन कर रखी है मैंने यहाँ पर, ठीक है। एग्जाम ओरिएंटेड सारी बुकलेट्स तीन दिन के अंदर लॉन्च कर दूंगा, इसके बारे में डिटेल तीन दिनों में हर एक बुकलेट हर दिन आती भी रहेगी, ओके। इसके बारे में प्री ऑर्डर्स बुकिंग हो रही है, तुरंत आप व्हाट्सएप करके इस बुकलेट को ले सकते हैं, ओके। यूपीएससी की प्रिपरेशन कर रहे हैं, प्री मेंस आंसर राइटिंग सब कुछ अवेलेबल है। एप्लीकेशन जाओ, एप्लीकेशन को डाउनलोड करो, Dewashish क्लासेस, वहां पर आपको हर चीज़ें अवेलेबल होंगी, ओके। वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करके बताइए। नोट्स के बारे में जरूर रिक्वायरमेंट ले लीजिए, प्री ऑर्डर बुकिंग चल रही है और अभी आप लेते हो तो आपको एडवांटेज मिल जाएगा, ओके। कोई डाउट क्वेरी है हम आपके डाउट्स को ज़रूर रिजॉल्व करेंगे, ओके। और अगर आप हमसे कुछ बताना चाहते हैं वो भी आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। जो मैंने आपसे क्वेश्चंस पूछे उनको ज़रूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताओ। वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करके रखो, क्योंकि ऐसे अमेजिंग वीडियोस हमारे आते रहेंगे और एग्जाम पर्सपेक्टिव से आपको सारी डिटेल्स मिलती रहेंगी। Telegram का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन है, तुरंत लिंक को क्लिक करके ज्वाइन कर लो, क्योंकि वहां पर हमारे सारे नोटिफिकेशंस आते हैं। कोई डाउट क्वेरी ज़रूर बताओ। फर्स्ट टाइम चैनल में आए हो याद रखिएगा चैनल को सब्सक्राइब करके जाना, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट आपकी प्रिपरेशन में ये चैनल रोल प्ले करने वाला है, ओके। तो अब चलते हैं यहाँ पर हम लोग। थैंक यू एवरीवन, जय हिंद, जय भारत, जय जगन्नाथ।